आज हम चटपटी चना चाट बनाएँगे। जब कभी चटपटा खाने को मन करता है तब आप इसको तुरंत बना के घर में तैयार कर सकते हैं। ये बनाना बहुत आसान है और खाने में ये बहुत टेस्ट लगता है। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे चटपटी चना चाट। लाल चना लिए हैं एक कप। इसको अच्छे से साफ करके पानी में अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद पाँच छः घंटा के लिए पानी में भिगा के रख लेंगे। चाहे तो आप ओवरनाइट रख सकते हैं। और इसके बाद इसको बॉयल करके हम ले लिए हैं। देखिए हम चना को अभी बॉयल कर लिए हैं और इसमें जो पानी था इसको निकाल दिए हैं। अभी हम चलिए चाट बनाएंगे। मसाले में हम लिए हैं half teaspoon Kashmiri red chilli powder, one by four teaspoon जीरा पाउडर, धनिया पाउडर हाफ टी स्पून, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, काला नमक लिए हैं, चाट मसाला और गरम मसाला हाफ टी स्पून। एक टमाटर को चॉप्ड करके लिए हैं, धनिया पत्ता को चॉप्ड करके लिए हैं, अदरक को कद्दूकस कर लिए हैं, दो ग्रीन चिल्ली, हींग लिए हैं और वन टीस्पून साबुत जीरा और चॉप्ड ओनियन। अभी हम कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें डाल देंगे वन टीस्पून ऑयल। अभी ऑयल को गरम होने के लिए छोड़ देंगे। ऑयल अच्छे से गरम होने के बाद इसमें डाल देंगे हींग और जीरा और जो चॉप्ड करके रखते रखे थे अदरक और ग्रीन चिली इसको भी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे अदरक का जो कच्चा स्मेल है वो चला जाएगा तब तक आप इसको फ्राई करना होगा। अभी बॉईल करके जो चना रखे थे इसमें डाल देंगे और सारे जो मसाला लिए थे इसको भी डाल देंगे। और मसाला को अभी चना में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला डालने के बाद गैस का फ्लेम को लो मीडियम रखिए। अगर ज़्यादा हाई फ्लेम में करेंगे मसाला तुरंत जल जाएगा और इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसको पानी डालने के बाद एक दो मिनट के लिए पकाएंगे। अभी थोड़ा सा नमक भी हम डाल दिए हैं। आप अपने स्वाद के हिसाब से डालिए क्योंकि पहले हम काला नमक भी डाले थे। इसको एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे और इसके बाद हम इसको निकाल देंगे।
जैसे मसाला चना में अच्छे से कोट हो जाएगा और ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा, तब हम इसको निकाल देंगे। अभी देखिए ये हो गया है, इसको एक बर्तन में निकाल देते हैं। देखिए अभी हम इसको एक बर्तन में निकाल दिए हैं। अभी हम इसमें डालेंगे ओनियन, टमाटर। ओनियन भी डाल देंगे, चॉप करके रखे थे, टमाटर भी डाल देंगे और जो धनिया पत्ता काट के रखे थे इसको भी डाल देंगे। और सारे चीज़ को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा लेमन जूस भी डाल देंगे। लेमन जूस डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा और खाने में चटपटा लगेगा। दिखाएंगे। अभी हम इसको सर्व करके दिख-, दिखाएंगे आपको। देखिए, देखिए कितने जल्दी और कितने आसान से आप चटपटी चना मसाला तैयार कर सकते हैं। देखिए चटपटी चना मसाला रेडी हो गया। आप एक बार इसको घर में बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.